साथियों, आज बाबा धाम बै, मैं आप से एक सवाल करना चाहता, आप मुझे जवाब देने की ज़रुत देने कर मन में सोचिए, आज जो काम हो रहे हैं, देश यही है, लोग यही है, दफ्तर वही है, अपसर वही है, तो क्या पहले होने चाहिए थे गर नहीं होने चाहिए थे, यह काम पहले होने चाहिए थे गर नहीं होने चाहिए थे, कौन रोकता था उनको, भायों बैनो, इसका एक बड़ा कारण था, शरकारे कुछ होती है जिसके दिल में सेवा भाव नहीं सत्ता भाव भर जाता है और ये सत्ता भाव के खारण तो लंबे समय तक जो सरकारों में रहे उनकी प्रात्विक्ता सत्ता सर्वसत्ता सब्दूर सत्ता कहां से मिले वहां से पाना सिर्फ सत्ता यही उनका खयाल यही उनका मंत्रा वही उनकी प्रात्विक्ता सेवा कभी उनकी प्रात्विक्ता नहीं रही अगर रहती तो देश आज आज़ादी के 45 साल मना रहा है बहुत आगे पहुँच चुका होता भाईयों ऐसे मैं व्यवस्त ऐसी बन गई कि जिसके पाद पहुँच थी सिफारस्ती जो जनवान था वोई सारी सुविधाओं तक पहुँच पाता था और सावी सुविधाएं उसी के लिए समर्पित हो जाती थी पहले से जीतने दूर थे जो गरीब थे दलीद थे पिछडे आदिवासी थे उन तब सुविधाओं भी उतनी ही देर से पहुँचती थी उनका नंबर ही नहीं लगता था इसलिए जारखंड को संधाल प्रगना के इस बहुत बड़े छेत्र को सुविधाओं के लिए लंबा इंतजार करना पड़ा और मुझे गर्वा है कि भाजपा की सरकार, NDA की सरकार, गरीब की सेवा की भावना से उनके लिए जीजान से काम कर रही है, हम गाउं गाउं तक सडके बना रहे हैं, ताकि सुविधा मिले, तो सब को मिले, हम गरीबों के लिए नए गर बन रहा है, जारखंड के बारा लाग गरीब परिवारों को पक्के घर मिले हैं भाईयों बैनों, हमारी सरकार बनने के बाद, बारा लाग गरीब बाईयों को, मेरे आदिवासी भाई बैनों को पक्के घर मिले हैं, हर परिवार को बिजली मिले, परियाप्त बिजली मिले, गरीब से गरीब बैनों को रसोई गैस मिले, हर गर जल पहुँचे, इसके लिए हम निरंतर काम कर हैं हमारी सरकार के ऐसे ही प्रयासों से मेरे गरीब भाई मेहनों में गरीबों के विरूर लड़ने का गरीबी के खिलाब लड़ने का गरीबों को गरीबी के खिलाब लड़ने के लिए तैयार करने का गरीबी दूर करने का नया साहस पैदा हुआ है